नमस्कार दोस्तों मैं हूँ एरुन सौकत करता हूँ आपको डॉकी जॉसम चैनल पे दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है पार्वा वैरस ये डॉक के लिए दुनिया का सबसे कतरनाक, बयानक, दर्दनाक और गातक बीमारियों में से एक हैं अगर आपका डॉगी को ये बिमारी आ गया, तो समझ लेना कि बचने का चैन्स बहुत कम है क्यूंकि इसका मोटाल्टी रेट 92 परसंट है, यानि कि बचने का चैन्स लगबग 8 प्रदिशत का है दोस्तों, अगर आपको भी, या फिर आपका डॉगी को कभी ये बिमारी हुआ, या आपको कोई भी एक्सपिरियन्स हो तो कृबिया नीचे कमन बॉक्स में जरूर लिखेगा, था कि हमारे व्यूवर्स को आपसे भी कुछ सीख मिले, कुछ आप कुछ आइडिया मिले वीडियो शुरू करने से पहले आपसे ये रिकेस्ट है कि अगर मेरे चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, कृबिया सब्सक्राइब करें और आपको और आपका परिवार बालों को मेरे तरव से और मेरे टीम की तरव से पूरे डॉगी सोसम टीम की तरव से क्रिस्मस का और नए साल का हार्दिक शुब काम लाएं चलिए शुरू करते हैं पार्वो वेरस वेसे सन 1970 में शुरू हुआ था यह एक highly contagious disease है यानि की बहुत जल्दी फैल जाता है डिरेक्टली और इंडिरेक्टली डिरेक्ट मेतड कैसे होता है डिरेक्ट मेतड वो है जैसे की जैसे कोरोना वेरस कैसे फैलता है हम सब जानते हैं एक दूसरे से मिलने से हाथ मिलाने से पास में कड़ा हो करके बात करने से वायू में भी फैलता है हम सब जानते हैं उसी तरह यह पार्वो वैरस भी एक दूसरे से मिलने से डॉक के से एक दूसरे से मिलता है जब भी डॉक मिलता है तो देखिए डॉक का एक आलता है कि sniffing का जिस तरह इंसान का fingerprint यूनीक होता है उसी तरह nose का prints होता है वो भी हर डॉ का यूनीक होता है इसलिए एक इंपोर्टेंट एंड यूनीक फीचर है डॉक्स में स्निफिंग तो यह जब स्निफ करता है सुमता है तो यह बीमारी बहुत जल्दी फेलने का चैंस है और इंडिरेक्टली के से फेलता है देखिए जो अफेक्टेड डॉक जिसको पार्वो व वोमिटिंग या कोई भी लूस मोशन के हुआ वेस्ट या बलेड वगेरा बाहर पड़ा रहेगा और अनफेक्टेड डॉक उसको इंडिरेक्टली आकरके बात में कभी भी जब सुमेगा जब स्निफ करेगा तो क्या होता है इंडिरेक्टली जो अनफेक्ट डॉक को भी यह विमारी यानि की parvovirus आ सकता है parvovirus एक gastro-industinal deceis है जब भी parvovirus कोई भी dog या puppy को आता है तो सबसे पहले industrian ko doggy का industrian ko attack करता है ताकि industrian का सारा का सारा काम struck हो जाए उसी कारण कोई भी protein loss कोई भी blood loss वगेरा doggy को दिखने लगता है वैसे पार्वो वैरस सारा डॉक्स को नहीं आता है खासकर पपीज को आता है पपीज भी छे मैने तक का पपीज छे मैना उमर तक का पपीज को यह बिमारी आने का chances ज़्यदा होता है वो भी अन्वैक्सिनेट पपीज को बहुत ज़्यदा chances है यह बिमारी आने का और रोटवेलर जर्मन शपर्ड जैसे कुछ ब्रीड से खासकर उनको अगर यह पार्वो वैरस आ गया तो बचने के chances बिलकुल ना की मातरा में आईए देखते हैं इसका science and symptoms क्या है अगर आपका दोगी को यह बिमारी हुआ तो पता कैसे चलेगा कि पार्वो वैरस आ गया कर गए आईए देखते हैं सबसे पहले लेतारजी लेतारजी का मतलब है कि सुस्त पड़ा हो अगर आपका डोगी कही कोणा में ऐसे सुस्त पड़ा हो बिलकुल खाना ना खाता हो होगा कुछ जाग टाइब का कुछ जल टाइब का या वाइट कलर में या फिर एलो कलर में कुछ ब्लड स्टेंड भी हो सकता है और पंजन स्मेल होगा बिलकुल बदबूदार एक्सक्रीट्स होगा तो आप समझे लेना कि पार्वारस का लक्षेन है अगला पोइंड है की डाइरिया भी विजिसे नॉर्मल है लूस मोशन वगरा नॉर्मल होते रहता है लेकिन यह कुछ अबनॉर्मल होगा कुछ कलर अलग होगा कुछ ब्राउनिश या फिर कुछ ब्लडश कलर होगा blood stains जरूर होगा इसमें loose motion में तो आप सुने लेना कि कुछ abnormal and dangerous है नेश्ट चैकी fever fever अगर parvo virus पे आजाता है आएगा तो जरूर जब आजाता है तो बहुत fluctuating होगा इसका temperature बहुत up and down चलेगा वो भी बहुत high में और अगला एक ही इसे आपको पहले बताया कि यह gastro-industrial disease है और इस कारण जब देखे आपको उसी time बताया कि blood counts में बहुत फरक आएगा platelets में बहुत फरक आएगा बहुत lowering आएगा तो चाहिए WBC में चाहिए RBC में चाहिए platelets में कोई भी count में variation आता है तो यह सारा लक्षन है कि parvovirus का अगर यह सारा लक्षन आप अपना doggy में या फिर puppy में देख लिया तो समझ लेना कि parvovirus है तो क्या करना चाहिए treatment लेकिन treatment से ज़्यादा important है उसका prevention आपने सुना ही होगा prevention is better than cure कोई भी बीमारी आ करके टी करने से अचाहिए कि उसको उससे बचाए जाए prevent किया जाए तो prevent कैसे करें सबसे पहले उसके पारे में बताते तो preventive measures क्या क्या है सबसे पहला point है कि health, hygiene and sanity session health यानि कि उसका तंदुरुस्ती तंदुरुस्ती कैसे करें उसको सही काना सही मात्रा में, सही समय पे दे ताकि उसका immune system सही बना रहे और hygiene, hygiene का मतलब है कि साफ सफाई, जैसे कि नलाना और आस पास का environment है उसको सही रखना, उसको साफ रखना इस सारा को कहता है hygiene and sanity session और अगला point है कि distancing, अगर आपको पास doggy एक से ज़्यादा हो तो उसको proper distance में बनाये रखो एक साथ मत रखो क्योंकि इसमें कही सारा chemical activities चलते रहता है क्योंकि living being है तो कही सारा chemical activities होगा एक दूसरे को नुकसान दायक होगा तो अलग रखिएगा तीसरा point A की vaccination सही टाइम पे vaccination देना जिस तरह से आम अपना गर को दिवार बना के protect करते हैं उसी तरह उतना ही important दे की एक dog को vaccinate करना जिस तरह से आम अपना बच्चों को vaccinate करता है बच्चमन में time to time उसी प्रकार में डॉगी को भी vaccination करना बहुत ज़लूरी है इसका immune system को बढ़ाने के लिए इसको immune system को support करने के लिए अगला point दे की exercise जितना important है खाना खिलाना और साफसाफाई रखना उतना ही important है exercise भी क्योंकि जो body activity support करता है metabolic process में इसका digestive system को support करता है इसका growth को support करता है और इसका indirectly और directly immune system को भी support करता है जो इस virus से या कोई भी virus से attack करने के लिए और इसको against इसको fight करने के लिए और last point और important point है की love प्यार तो dog को के से प्यार करें socialize करना चाहिए क्योंकि socialize करने से उनका mind active रहता है और एक लगाव रखेगा तो हमेशा active रहने के कारण immune system को बहुत support मिलेगा जो सबसे important है इस बीमारी को fight करने के लिए तो इतना सारा care करने के बाद भी इतना सारा preventive measures को follow करने के बाद भी अगर ये बीमारी केसे न केसे अगर आ जाता है तो क्या करना चाहिए diagnosis करना पड़ेगा इसको जाचना पड़ेगा कि सही में ये बीमारी है क्या और सही में parvovirus है और कोई बीमारी तो नहीं क्योंकि parvovirus भी दो-तिन प्रगार का है और इसका identical और कही सारा बीमारी है अगर गलत meditation करोगे तो बहुत कतरनाक साबित हो सकता है आपने सुना होगा self-medication is not only dangerous but also deadly ये आपका पपी का जान का कुत्रे में डाल सकता है तो diagnosis क्या-क्या होगा देखी डॉक्टर के पास जाने से कही सारा hormone का test हो सकता है कही सारा blood का test हो सकता है या फिर tool का test हो सकता है उन में से कुछ test का नाम अभी आपको दिखाता हूँ जैसे की feces obliques tool, ELISA test, hemaglutination test, electron microscopy test ये सारा test है जो parovirus को detect करने के लिए होता है ये diagnosis करने के बाद clear होगा की CPV1 है, CPV2 है या फिर और कोई parovirus का variance तो नहीं है ये सही diagnosis करने के बाद फिर करना चाहिए treatment और एक बात बताओं, इस बीमारी के लिए कोई भी treatment है नी, कोई भी cure है नी, अगर ये बीमारी आ जाता है पहले आपको बता है कि इसका mortality rate इतना है, 92% है, तो बचने के chances भी बहुत कम है इसमें treatment कोई किया नी जा सकता, इसमें एक ही काम किया जा सकता है, डॉगी का immunity को रखरार रखे कैसे, इसमें कई सारा measures इसमें भी देखना है और कोई treatment, specific treatment नहीं, इसमें कुछ तरीका अपनाना पड़ता है जैसे कि सबसे पहले, जैसे हम coronavirus में अपनाता है, जो भी affected patients होगा, उसको quarantine करता है, उसको segregate करता है, उसका दूसरे लोगों से अलग रखता है उसी तरह इसमें भी जिस डोग को या पपी को ये बीमारी आता है, उसको बिलकुल अलग रखने का कोशिश कीजिए, उसको बिलकुल quarantine mode पे रखे उसके बाद इसको immunity बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए आपको gastro-industrial point पे भी brief किया था कि ये industry को affect करता है, उसी कारण एक कुछ भी, कोई भी intake लेगा है नी, कोई भी खाना खाएगा है नी, उसी कारण protein loss, blood loss वगरा होगा, तो क्या होता है, तो इसकी immunity भी उसी कारण down होता है, इसलिए हमें immunity को help करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कई सारा IVs, कई सारा IM, injections, trips वगरा, इसको inject करना पड़ेगा, ताकि इसको immunity मिलते रहे, इसको इस भीमारी से लट सके, इसके लागा और कोई specific treatment नहीं, यही इसको immunity को बढ़ाने का एक ही treatment, और जितना आप अपने पपी को बचाने के लिए मैनद किया, उतना ही important है, इसको बचाने के बाद, या फिर अगर गलती इसे यह मर जाता है, तो मरने का बाद, यानि कि post treatment बोलो, या फिर post virus attack बोलो, उसके बाद का time में क्या करना चाहिए, क्या क्या सावधानिया आगे के लिए हमने ध्यान रखना चाहिए, आए देखते है, post treatment इसलिए important है, यह virus यह पपी या फिर डोगी जहां भी रहा, affected doggy, affected पपी जहां भी रहा, उदर obviously virus भी होंगे, तो यह virus कई दिन तक, कई मैना तक हो सकते है, कई साल तक भी जिंदा रह सकता है, और यह दूसरा doggy में, puppy में, ट्रैंट्सर भी हो सकते है, तो उससे कैसे बचा जाए, इसलिए post treatment important है, तो आमने क्या करना चाहिए, जहां पे पपी रहा, जहां पे आपने quarantine segregate करके पपी को रखा था, उस room को, या फिर उस portion को, बिल्कुल साफ कीजी, sanatis कीजी, sanatis in the sense, जैसे आप हाथ को sanatis करता है, वैसे नहीं, आपको detol, या कोई भी disinfectant lotion है, या फिर कोई भी bleaching powder वगेरा है, यह सारा डाल करके उसको साफ करना चाहिए ब्लीच करना चाहिए, उसके बात, जो केज है, और जो भी जहां भी आपने बांदा हुआ, उसको जैसे बताया, वैसे तो sanatis करने का बात, उदर जो भी कपड़ा वगरा है, जो भी गद्दा या फिर जहां पे आपके पपी रखा था, उस parts को, उस materials को सारक सारा तरीके से अड़ी करके उसको dispose करना चाहिए, वो भी कोई भी disinfectant या फिर कोई भी bleaching powder या फिर कोई भी chemical के साथ, ताकि यह virus और कहीं fail ना सके, और जब यह patient puppy उस room में रहता था, उस समय का जो भी excret से जैसे की urine, stools वगरा है, उसको भी proper तरीके से और अपना premises या फिर अपना kennel बोलो गर से या उस compound से दूर खई ले जा करके dispose करना चाहिए, वो भी जैसे की proper तरीके से, उसके बाद जो room को आपने सैंटेस किया, डेटरोल से या कोई भी disinfectant लगा के सैंटेस किया, साफ किया, उस room को कम से कम एक अफते तक, या फिर 15 दिन तक कम से कम unused और dry रखना चाहिए, ता तो वो पूरा साफ हो जाएं, पूरा dry हो जाएं, ताकि future में हमारा कोई भी डॉगी को या पपी को ये दिकत दुवारा ना आ जाएं, ये है पारवा वैरस के regarding एक चोटा सा वीडियो, उमीद है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कोई भी सवाल या सुजाव वगर आज के लिए तने ही तैंक्यू, जाएं